और ज़िले की कोतवाली थाना पुलिस ने शातिर चोर गिरोह का खुलासा करते हुए इस गिरोह के मुख्य सरगना मिथुन मैडा को गिरफ़्तार कर लिया है। आरोपी द्वारा पूछताछ में शहर में हुई 10 से अधिक चोरियों की वारदात करना कबूल किया गया। बताते चलें कि एसपी कावेंद्र सिंह सागर ने बताया है कि शहर में लगातार बढ़ रही चोरियों की वारदात को रोकने के लिए कोतवाली थाना अधिकारी रतन सिंह चौहान ने और राज तालाब चौकी प्रभारी सादर सिंह ने और हेड कांस्टेबल ने एक टीम गठित की थी और इसी के बाद ही लगातार तलाशी की गई और चोरों की तलाशी शुरू कर दी गई। पुलिस टीम के हत्थे चढ़े शातिर चोर मिथुन मैडा चढ़ गया और इसके बाद पुलिस ने आरोपी से पूछताछ शुरू की। पूछताछ के दौरान उस आरोपी ने अपने साथियों के नाम और शहर में हुई दस चोरियों को कबूल किया है। वहीं पुलिस अभी भी उससे पूछताछ कर रही है, जिससे और भी चोरियों का खुलासा की जाए और ऐसे में इस गिरोह के अन्य साथियों को भी जल्द ही पकड़ लिया जाएगा। इस गिरोह ने शहर में साल भर में शारदा नगर, अंबिका कॉलोनी, अमरदीप नगर, रतील लाई और हिमालय नगर जैसे कई ऐसे क्षेत्र हैं जहाँ पर चोरी की वारदातों को अंजाम दिया है। साथ ही आपको बता दें, कई बोर्ड में चोरी की वारदात को यह आरोपी काफ़ी समय से अंजाम दे रहे थे। तो वहीं मनिया थाना क्षेत्र में ग्राम पंचायत विंतीपुरा के गाँव खूबीपुरा की दो बालिकाओं को नदी में डूबने से उनकी मौत हो गई है। गाँव की बालिकाएँ भुजरिया विसर्जन के लिए गई थी और घटना को लेकर ग्रामीणों में अब हड़कंप मच गया है। सड़क सैकड़ों ग्रामीण संख्या में घटनास्थल पर पहुँचे और दोनों बालिकाओं को नदी से काफ़ी समय तलाश करने के बाद दोनों ही बच्चों के शव बाहर निकाले गए। ग्राम पंचायत विंदीपुरा सरपंच राजेश सिकरवार ने ये बताया है कि गाँव की चार से पाँच लड़कियाँ सोमवार को शाम समय रक्षाबंधन के बाद आने वाले पर्व पर फुलैया विसर्जन करने के लिए गई थी। विसर्जन के दौरान तीन लड़कियाँ पानी में बहने लगी। इसी दौरान एक आठ साल की लड़की छवि गहरे पानी में चली गई और पानी में डूबने लगी। तो वहीं उसे देखकर साथ की एक और लड़की, जिसकी उम्र तेरह साल बताई जा रही है, उसे बचाने के लिए नदी में कूद गई और इसके चलते वो भी पानी में डूब गई। इसकी वजह से इन दोनों ही लड़कियों की मौत हो गई। देखते ही देखते दोनों बालिकाएँ नदी के गहरे पानी में डूब गईं, जिससे दोनों की मौत हो गई है। इधर मौके पर मौजूद अन्य बालिकाओं और महिलाओं ने शोर मचाया और शोर सुनकर ग्रामीण मौके पर पहुँचे। नदी में तलाश करने के बाद दोनों के शवों को बाहर निकाल लिया गया। तो वहीं सरपंच ने इस पूरी घटना का खुलासा करते हुए बताया कि दोनों बालिकाओं की नदी में डूबने से मौत हो गई है। और राजस्थान में कई जगह डीजल के दाम सौ रुपए को पार कर चुके हैं तो वहीं डीजल के दाम का शतक क्या लगा कि प्रदेश में नकली डीजल का गोरख धंधा भी शुरू हो गया।
बता दें, बुधवार को प्रदेश के बूंदी ज़िले में पुलिस ने नकली डीजल की शिकायत पर एक बड़ी कार्रवाई की है। पुलिस ने पैंतीस हज़ार लीटर से ज़्यादा बायोडीजल टैंकर समेत जब्त कर लिए हैं। पुलिस का सहयोग करते हुए जिला रसद विभाग ने कार्रवाई करते हुए जाँच के लिए सैंपल लिए हैं, जिन्हें जाँच के लिए कोटा एफएसएल लैब भेजा जाएगा। बता दें कि जिला पुलिस अधीक्षक शिवराज मीणा के निर्देशन में ज़िले में नकली डीजल सप्लाई के लगातार मिल रही शिकायतों के आधार पर तालेड़ा थाना और सदर थाना पुलिस ने दो अलग अलग कार्रवाई करते हुए नकली डीजल से भरे दो टैंकरों को जब्त किया है। दोनों ही टैंकर अलग अलग मार्गों से जयपुर से कोटा की ओर जा रहे थे। ऐसे में तालेड़ा थाना पुलिस की ओर से जब्त किए गए टैंकर में 12000 लीटर और सदर थाना पुलिस द्वारा जब्त किए गए टैंकर में करीब 24,170 लीटर बायोडीजल बताया गया। पुलिस की ओर से इस पूरे मामले का पर्दाफाश करने के बाद अब रसद विभाग आगे मामले की जाँच कर रहा है। इसी प्रकार तालेड़ा थाना पुलिस को भी मुखबिर की सूचना पर लक्ष्मीपुरा रोड से नकली डीजल से भरा एक टैंकर आने की सूचना मिली थी। और राजस्थान के छह जिलों में जिला परिषद और पंचायत समिति सदस्यों के लिए पहले चरण में मतदान बृहस्पतिवार को बासठ दशमलव तीन छह प्रतिशत मतदाताओं ने अपने मताधिकार का इस्तेमाल किया है। बता दें, राज्य निर्वाचन आयोग के आयुक्त पीएस मेहरा ने बताया कि राज्य के छह जिलों में 25 पंचायत समितियों के 519 सदस्यों और उन्हीं संबंधित जिलों में जिला परिषद सदस्यों के लिए मतदान करवाया गया। सर्वाधिक मतदान जोधपुर के ज़िले में हुआ, जहाँ केरू पंचायत समिति में बहत्तर दशमलव दो दो प्रतिशत मतदाताओं ने अपने मताधिकार का उपयोग किया है। गौरतलब है कि पहले चरण में नौ पंचायत समिति सदस्य पहले ही निर्विरोध चुन लिए गए। ऐसे में राज्य निर्वाचन आयोग के अनुसार भरतपुर, दौसा, जयपुर, जोधपुर, सवाई माधोपुर और सिरोही ज़िले में तीन हजार पाँच सौ निन्यानवे मतदान केंद्रों पर मतदान सुबह साढ़े सात बजे से शुरू हो गया। शाम साढ़े पांच बजे तक इकसठ दशमलव चार एक प्रतिशत मतदान दर्ज किया गया, तो वहीं अंतिम आंकड़ा बासठ दशमलव तीन छह प्रतिशत मतदान जारी रहा। जिला परिषद और पंचायत समिति सदस्यों के लिए दूसरे चरण के लिए मतदान 29 अगस्त को और तीसरे चरण के लिए 1 सितंबर को मतदान कराया जाएगा। मतगणना 4 सितंबर को सुबह 9 बजे से सभी जिला मुख्यालयों पर होगी और 6 जिला परिषद के कुल 200 सदस्यों और 78 पंचायत समिति के एक सदस्यों के लिए चुनाव के लिए बृहस्पतिवार से तीन चरणों में चुनाव करवाए जा रहे हैं। बताते चलें कि एक जिला परिषद सदस्य और 26 पंचायत समिति सदस्य पहले ही निर्विरोध चुने जा चुके हैं।